ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। प्रधानमंत्री मोदी 14 मई को वाराणसी लोकसभा में अपना नामांकन दाखिल करने के लिए पहुंचेंगे। उस दिन गंगा सप्तमी का पर्व है और पुण्य नक्षत्र का अद्भुत संगम भी है। ज्योतिषी के मुताबिक ये दिन काफी शुभ है और कोई भी कार्य इस नक्षत्र में करने से सफलता प्राप्त होती है। ऐसे में काशी के ज्योतिषाचार्य 14 मई के दिन को काफी ज्यादा शुभ मान रहे हैं और इसी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचेंगे वाराणसी और अपना नॉमिनेशन फाइल करेंगे।
नरेंद्र मोदी जी देश के जो यशस्वी प्रधानमंत्री हैं, उनका नामांकन होने जा रहा है चौदह चौदह तारीख को। दिन होगा मंगलवार, तिथि होगी सप्तमी। अगर हम तिथि, वार, नक्षत्र, योग और करण का अवलोकन करते हैं तो बहुत अच्छा एक संयोग बन रहा है, एक अच्छा मुहूर्त स्थापित हो रहा है। आ, हम देखते हैं कि तिथि तो सप्तमी तिथि है जिसका स्वामी होता है सूर्य, सूर्य ग्रहों का राजा है, तो रा, राजकीय पद के लिए वो वह नामांकन करने जा रहे हैं, देश का नेतृत्व करने के लिए वह नामांकन करने जा रहे हैं। तो ये वार अपने में बहुत महत्व का वार है, तिथि बहुत महत्व की है। और दूसरा, जब हम वार की बात करते हैं तो मंगलवार, धर्मशास्त्रों में कहा गया है कि स्थापम समापम शनि भौम वारे, मंगलवार को कोई कार्य प्रारंभ किया जाए तो बहुत अच्छी बात है। और नक्षत्र की बात करें तो पुष्य नक्षत्र होगा उस दिन जब इस दिन नामांकन करेंगे नरेंद्र मोदी जी। पुष्य नक्षत्र की प्रशंसा ज्योतिष शास्त्र में भूरि भूरि की गई है, बारंबार की गई है। कहते हैं कि सर्वसिद्ध करह पुक्षा, सभी कार्य को सिद्ध करने वाला पुष्य नक्षत्र होता है। कोई भी कार्य अगर सिद्ध न होता हो और इस नक्षत्र में कर दिया गया, कर दिया जाए तो वह बहुत ही अच्छे तरीके से सिद्ध हो जाता है। और धर्मशास्त्रों में यहाँ तक क्या कह दिया कि सिंहो यथा सर्व चतुष्पदानाम, जैसे चार पैर वाले जीवों में सिंह की महत्ता है, वह राजा होता है, तथैव पुष्यो बलवानुणाम, उसी तरह से नक्षत्रों में पुष्य नक्षत्र की महिमा बताई गई है। तो पुष्य नक्षत्र अपने में एक सर्वसिद्ध नक्षत्र है। इस नक्षत्र में किया हुआ काम मील का पत्थर हो जाता है, वह एक तरह से बहुत ही सिद्ध कार्य को करने वाला हो जाता था। और वृद्धि नाम जो योग होगा वह वृद्धि नाम योग होगा उस दिन जब नामांकन करेंगे प्रधानमंत्री जी, और कर्ण भी घर होगा। इस तरह से अगर हम देखें तो पंचांग, संपूर्ण पंचांग का योग जो है एक सुयोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ बना हुआ है।